जय हिंद बच्चों, तो कैसे हो आप सब। मुझे आशा है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज के वीडियो में हम लोग जो है बात करने वाले हैं रामदास चैप्टर, जो कि रघुवीर सहाय के द्वारा लिखी गई कविता है। इसमें उन्होंने वर्तमान समय में जो परिस्थितियां हैं, राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, इन सभी का यहाँ पर चित्रण किया है। मुझे आशा है कि ये सभी चीज़ें आपको अच्छे तरीके से समझ में आएंगी। राम चैप रामदास जो है ये एक इतनी सिंपल कविता है कि कोई पाँच क्लास का बच्चा भी अगर एक बार इसे पढ़ता है तो आराम से इसका स्पष्टीकरण समझ जाएगा कि जो राइटर है यानी कवि है वो किस बारे में और क्या कहने की चेष्टा कर रहे हैं। ठीक है, समाज में व्याप्त जो ढोंग फसाद है तथा अपने सम्मान के लिए ना लड़ने की जो बात है, वहाँ पर रघुवीर सहाय ने इस कविता में बड़ी स्पष्ट रूप से प्रस्तुत किया है कि अन्याय को हम लोग किस प्रकार देख कर भी अनसुना कर देते हैं। जब तक हमारे ऊपर नहीं होता तब तक हम इस अन्याय के विरुद्ध आवाज़ नहीं उठाते हैं। ठीक है, ध्यान से इस कविता को पढ़िएगा, बहुत ही मज़ा आएगा। मैंने पूरे अच्छे तरीके से इस चैप्टर को एक्सप्लेन किया है। मुझे आशा है कि आप सभी इस चैप्टर को अच्छे तरीके से पढ़ने सकेंगे और इसके व्याख्या को अपने कॉपी में नोट डाउन करेंगे, ताकि आप लोगों के एग्जाम में यदि इससे कोई क्वेश्चन पूछता है तो आप स्पष्ट रूप से जो है आ, इसका आंसर दे पाएंगे। ठीक है, अच्छा एक और बात मैं बता देना चाहता हूँ, जो भी बच्चे क्लास इलेवेंथ में गए हैं, जो उनके बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। जो इस साल से इनके भैया जो है वो क्लास इलेवन में लिए हैं और हिंदी पढ़ना चाहते हैं, उन लोगों के लिए हम लोग हिंदी की फिर से एक प्लेलिस्ट चालू कर रहे हैं, जिसमें हम लोग हिंदी पढ़ाएंगे उन लोगों को यूट्यूब पर ही। ठीक है, सारी चीज़ें जो हैं हम लोग यूट्यूब पर प्रोवाइड करेंगे, तो उन लोगों को भी आप लोग हमारे चैनल को जो प्रेफरेंस है वो भेज दीजिएगा, ताकि वह लोग घर पर रहकर इलेवेंथ क्लास के जो हिंदी का सब्जेक्ट है उसको कंप्लीट कर सकें। ठीक है, तो कहते हैं टॉपिक पर क्लास टेन के जितने भी बच्चे हैं वो सभी हमारे साथ जुड़े और जुड़कर एक साथ मिलकर हम लोग वेस्ट बंगाल को आगे बढ़ाने में एक दूसरे की सहायता करते हैं। ठीक है, आप लोग बेहतरीन प्रदर्शन दीजिए आने वाले माध्यमिक ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में। ठीक है, तो इसी के साथ मैं वीडियो को शुरुआत करता हूँ। मुझे आशा है कि जो भी चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को दबा देंगे ताकि वीडियो का आने वाला नोटिफिकेशन को जल्द से जल्द मिल जाएगा। ठीक है, तो आइए वीडियो को शुरुआत करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले रघुवीर सहाय जी का हम लोग परिचय पढ़ेंगे, फिर रघुवीर सहाय द्वारा रचित जो रामदास कविता है उसकी हम लोग व्याख्या करेंगे। ठीक है, रघुवीर सहाय के जीवन से संबंधित जो प्रश्न आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं उसे मैं अपने यहाँ पर देखिए अंडरलाइन करूँगा और आप लोग भी अपने बुक में उसे अंडरलाइन कर लीजिएगा, ताकि आप लोग अच्छे तरीके से इनसे जो जीवन परिचय संबंधित जो प्रश्न होते हैं उनको आप समाधान कर पाएंगे। ठीक है, तो आइए रघुवीर सहाय के जीवन परिचय पर एक नज़र देते हैं। रघुवीर सहाय उत्तर प्रदेश के लखनऊ में 9 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में जन्मे रघुवीर सहाय हिंदी के प्रगतिशील रचनाकारों में से एक हैं। ठीक है, तो सबसे पहला हम लोगों का एक शॉर्ट क्वेश्चन बन रहा है कि रामदास कविता के रचनाकार कौन है, तो वह है रघुवीर सहाय। ठीक है, रघुवीर सहाय का जन्म कब हुआ, तो वो हुआ 9 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को। कहाँ हुआ, तो उत्तर प्रदेश में हुआ, उत्तर प्रदेश के लखनऊ में। ठीक है, और इसके बाद एमए की शिक्षा पूरी करने के बाद जब उन्होंने मास्टर्स ऑफ आर्ट्स की पढ़ाई कर ली, उसके बाद नौ भारत नौ भारत टाइम्स, देखिए दो बार लिखा गया है, नौ भारत भारत टाइम्स लिखा हुआ है, नौ भारत टाइम्स होगा, से जुड़े और फिर दिग्मान साप्ताहिक के संपादक बने। ठीक है, तो दिग्मान पत्रिका के संपादक कौन थे? दिग्मान पत्रिका संपादक थे रघुवीर सहाय। और दिग्मान जो पत्रिका है वो क्या थी, तो वो एक साप्ताहिक पत्रिका थी, याद रखिएगा। ठीक है, दिग्मान एक साप्ताहिक पत्रिका थी जिसके संपादक रघुवीर सहाय जी थे। बाद में इन्होंने स्वतंत्र लेखन आरंभ किया। उनके काव्य संग्रह लोग भूल गए हैं के लिए उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ठीक है, तो इससे क्वेश्चन पूछता है कि रघुवीर सहाय को किस सम्मान से सम्मानित किया गया था, तो आंसर होगा साहित्य अकादमी पुरस्कार। पूछेगा साहित्य अकादमी से कब पुरस्कार पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया था, तो वह है 1984। और किस रचना के लिए किया गया था, तो उनके काव्य संग्रह लोग भूल गए हैं। ठीक है, लोग भूल गए हैं जो रचना है, काव्य संग्रह है, उसके उनके लिए उन्हें जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ठीक है, कुछ पत्ते कुछ चिट्ठियाँ, आत्महत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो, सीढ़ियों पर धूप में आदि इनकी प्रतिष्ठित कृतियां हैं। दूसरा सप्तक के कवि रहे रघुवीर सहाय ने कहानीकार एवं निबंधकार के तौर पर भी अपनी पहचान बनाई। अब यहाँ पर देखिए दूसरे सप्तक, दूसरे सप्तक कहने का अर्थ है दूसरे तार सप्तक। ठीक है, तार सप्तक जो है उसे अज्ञेय जी ने शुरू किया था। ठीक है, और दूसरे तार सप्तक में रघुवीर सहाय का स्थान है। तो पूछ सकता है रघुवीर सहाय किस तार सप्तक के कवि हैं, तो वह है दूसरे तार सप्तक। स्पष्ट रूप से आप लोग समझ गए होंगे। इनकी जो रचनाएं हैं, कुछ पत्ते कुछ चिट्ठियां, आत्मकथा, आत्महत्या के विरुद्ध, हंसो हंसो जल्दी हंसो या सीढ़ियों पर धूप में। ठीक है, ये इनकी कुछ रचनाएं हैं, इनका नाम आप लोग याद रखिए। इसके साथ साथ इन्होंने जो है उनका कहानी संग्रह रास्ता इधर से है काफ़ी चर्चित है। तो पूछेगा कि रास्ता इधर से है किसकी रचना है, तो रघुवीर सहाय की है। और ये क्या है, तो एक कहानी संग्रह है। ठीक है, काफ़ी चर्चित है। इसके अलावा उन्होंने दर्जनों विभिन्न भाषाओं में रचनाओं का अनुवाद किया। ये एक अनुवादक के रूप में भी इन्होंने कार्य किया है। ठीक है, इसके अलावा कुछ और चीज़ें लिखी गई हैं। रघुवीर सहाय की रचनाओं में वर्तमान राजनीतिक, सामाजिक एवं आर्थिक समस्याओं की विसंगतियों पर गहरी चिंता व्यक्त होती है। इसके अलावा नैतिक मूल्यों के छनन एवं सामाजिक परिवेश में बढ़ते संशय और अशांत आशंका का स्वर उनकी रचनाओं में प्रमुखता से उभर कर सामने आया है। ठीक है, यानी जो रघुवीर सहाय जी हैं, इनके जब रचनाएं आप लोग पढ़ेंगे तो इन रचनाओं में आपको राजनीतिक, सामाजिक समाज, जो समाज में व्याप्त जो घटनाएं हैं उनको उन्होंने अपनी रचनाओं का आधार बनाया है और इसमें उन्होंने सभी सामाजिक परिवेश में जो वातावरण में जो घटित होता है उसे उन्होंने अपनी रचना का मूल वस्तु बनाया है। ठीक है, हम आशा करते हैं कि इनके जीवन संबंधित जो परिचय है उससे आप लोगों को बहुत सारे शॉर्ट क्वेश्चन मिल गए होंगे। ठीक है, जो जो मैंने अंडरलाइन करवाए वो सारे शॉर्ट क्वेश्चन थे। ठीक है, चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं रघुवीर सहाय जी की कविता को। सबसे पहले देखिए रामदास कविता। रामदास कविता की मैं कविताओं को पहले पढ़ूंगा, के बाद हम लोग इसकी व्याख्या करना शुरू करेंगे। ठीक है, कविता कुछ इस प्रकार से स्टार्ट हो रही है। चौड़ी सड़क गली पतली थी, दिन का समय घनी बदली थी, रामदास उस दिन उदास था, अंत समय आ गया पास था, उसे बता यह दिया गया था उसकी हत्या होगी। धीरे धीरे चला अकेले, सोचा साथ किसी को ले ले, फिर रह गया सड़क पर सब थे, सभी मौन थे सभी निहत्थे, सभी जानते थे उस सभी जानते थे यह उस दिन उसकी हत्या होगी। अगला है, खड़ा हुआ वो बीच सड़क पर, दोनों हाथ पेट पर रखकर, सधे कदम रखकर के आगे लोग सिमटकर आंख गड़ाए, लगे देखने उसको जिसकी तय थी हत्या होगी। निकल गली से तब हत्यारा आया, उसने नाम पुकारा, हाथ तोलकर चाकू मारा, छुरा लहू का फवारा, कहा नहीं था उसने आखिर उसकी हत्या होगी। भीड़ ठेल कर लौट गया वह, मरा पड़ा है रामदास यह, देखो देखो बार बार का, लोग निडर उस जगह खड़े रहा, लगे बुलाने उन्हें जिन्हें संशय था हत्या होगी। ठीक है, इस प्रकार हम लोगों ने इस पूरी कविता को पढ़ा। अब हम लोग जो है इसकी व्याख्या करेंगे। ठीक है, अब कैसे कैसे इसको क्या क्या लिखना है वो मैं आपको समझाऊंगा तथा शब्दार्थ को समझाते हुए आप लोगों को व्याख्या स्क्रीन पर लिख दूंगा और आप लोग उसे अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा ताकि आप लोग आराम से जो है इसके उत्तर को दे पाए। जब व्याख्यामूलक प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, तीन मार्क्स के आते हैं, तो आप लोग उसका स्पष्ट रूप से उत्तर दे पाएंगे और आपको अच्छे अंक प्राप्त होंगे। चलिए व्याख्या शुरू करते हैं। देखिए, पहली जो पंक्ति है उसको हम लोग यहाँ से पढ़ेंगे। चौड़ी सड़क गली पतली थी, दिन का समय घनी बदली थी, रामदास उस दिन उदास था, अंत समय आ गया पास था, उसे बता यह दिया गया था कि उसकी हत्या होगी। ठीक है, यहाँ तक का भाव जो है एक है, तो इसको हम लोग पहले समझेंगे। यहाँ पर जो रामदास कविता है उसमें रघुवीर सहाय जी ने एक ऐसे व्यक्ति का वर्णन किया है, जिसे जो लाचार है, बेबस है तथा उसे यह बता दिया गया है कि आज उसकी हत्या होने वाली है। ठीक है, प्रस्तुत पंक्ति की व्याख्या करते हुए कहते हैं कि जिस समय उसको बता दिया गया था वो अपने घर से बाहर निकलता है, वो देखता है कि पतली सी सड़क है और आकाश में काले बादल छाए हुए हैं। रामदास का जो चेहरा है वो बिल्कुल उदास था, क्योंकि उसे पता था कि उसका अंतिम समय अब आ गया है और उसे यह बता दिया गया था कि आज उसकी हत्या होने वाली है। ठीक है, वो कुछ ही समय बाद उसकी जीवन लीला जो है वो समाप्त हो जाएगी। तो ये जो यहाँ से यहाँ तक की जो बातें हैं बस इतनी सी ही थी। ठीक है, बहुत ही छोटी कविता है और बहुत ही आसान कविता है। मुझे आशा है कि आप लोग आराम से इस कविता को समझ पाएंगे। ठीक है, इसमें कुछ ज़्यादा कुछ है ही नहीं, स्पष्ट साधारण हिंदी कविता में लिखा गया है हिंदी भाषा में कि जब रामदास को यह बता दिया गया कि आज उसकी हत्या होने वाली है तो वह अपने घर से बाहर निकलता है। वो शायद इसलिए लोगों को किसी से नहीं कहता है ताकि किसी के जान का खतरा ना हो, और वह बाहर निकलता है। जो रास्ता है वो पतला है, ठीक है, और दिन का समय है, लेकिन आकाश में काले बादल छाए हुए हैं। रामदास का जो चेहरा है वो उदास है, क्योंकि उसको पता है कि आज उसकी हत्या होने वाली है, उसका अंतिम समय आ गया है। ठीक है, क्योंकि हत्यारे ने उसे पहले ही आगाह कर दिया था कि आज उसकी हत्या होने वाली है। ठीक है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो व्याख्या है आपकी स्क्रीन पर आ गई होगी, आप लोग उसे देख लीजिए और स्पष्ट रूप से उसको अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। और चलिए हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, तो अगली लाइन देखिए क्या है, धीरे धीरे चला अकेले, सोचा साथ किसी को ले ले, फिर रह गया सड़क पर सब थे, सभी मौन थे, सभी निहत्थे, सभी जानते थे यह उस दिन उसकी हत्या होगी। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक की जो पंक्ति है इसकी हम लोग अब व्याख्या करेंगे। उसमें आ, देखिए क्या लिखा हुआ है, समझते हैं इसको। यहाँ पर जो है रामदास धीरे धीरे बेचारा आगे घर से बाहर निकलता है। ठीक है, सोचा साथ किसी को ले ले, वो सोचता है कि वो किसी को अपने साथ ले ले, फिर वह नहीं लेता है। शायद उसे ऐसा लगता है कि शायद उसके साथ अगर कोई जाता है तो शायद उसके भी जान को क्षति पहुंच सकती है, या फिर उसके साथ कोई जाने को तैयार ना हो। ठीक है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो किसी को अपने साथ नहीं लेता है। ठीक है, फिर रह गया, वो रुक जाता है। सड़क पर सब थे, वो देखता है कि सड़क पर सभी लोग वहाँ पर खड़े थे, सभी मौन थे, सभी निहत्थे थे। ठीक है, सभी मौन थे यानी सभी चुपचाप खड़े होकर रामदास को देख रहे हैं, सभी निहत्थे, किसी के हाथ में रामदास के बचाव के लिए कोई औजार या हथियार नहीं है ताकि वह रामदास की रक्षा कर सके। सभी जानते थे यह उस दिन उसकी हत्या होगी।
जो भी लोग रास्ते पर खड़े थे तथा रामदास को देख रहे थे, उन्हें इस बात का अनुमान था तथा पहले से बता दिया गया था कि आज जो है रामदास की हत्या होने वाली है। अर्थात हम जानते थे, यानी जो लोग थे वो जानते थे कि आज रामदास की हत्या होने वाली है, फिर भी वो लोग निहत्थे उसके मरने का इंतज़ार कर रहे थे। ठीक है, एक कहानी जो है आप समझ रहे होंगे कि केवल एक रामदास के ऊपर कविता है, अर्थात समझिए यहाँ पर कवि ने केवल रामदास का एक चरित्र का वर्णन किया है, वास्तव में यह समाज में घट रही घटनाओं का वर्णन है। वास्तव में जब देखिए आप अपने समाज में ही जब कोई अन्याय होता है तो हम मूक दर्शक बनकर उस अन्याय को देखते हैं, कभी उसका विरोध नहीं करते। विरोध ना करने के कारण जो अन्यायी तथा पापी लोग हैं वो अन्याय पर अन्याय करते रहते हैं और जब तक वो अन्याय आप पर ना गुजरे तब तक आप कभी आवाज़ नहीं उठाते हैं। हम यह सोचते हैं कि यह अन्याय तो उसके ऊपर हो रहा है, हमें इससे क्या, परंतु आने वाले समय के बाद वो अन्याय आपके साथ भी हो सकता है। ये रामदास कविता के द्वारा कवि समझाने का प्रयास कर रहे हैं। रामदास जो कविता है, केवल रामदास का चरित्र के माध्यम से जो कवि है वो समाज में हो रहे अराजकता तथा अत्याचार के विरुद्ध लोगों को एकजुट होने तथा रामदास जैसे जो गरीब तथा कमज़ोर वर्ग के लोग हैं उनकी सहायता के लिए आगे बढ़ने का आ, जो है लेखक प्रयास कर रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, अगले पंक्ति है। हाँ, इस पंक्ति की जो व्याख्या है मैं आपको स्क्रीन पर दिखा दे रहा हूँ, आप लोग इसे नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है, अच्छा आगे देखते हैं हम लोग। खड़ा हुआ वो बीच सड़क पर, दोनों हाथ पेट पर रखकर, साधे कदम रखकर के आगे लोग सिमट कर के आंख गड़ाए, लोग देखने लोग देखने उसको जिसकी तय थी हत्या होगी। यहाँ से यहाँ तक की बातें हम लोग अभी व्याख्यायित करेंगे। इसमें जो हुआ, रामदास जो है जिसको बता दिया गया था कि आज उसकी हत्या होने वाली है, फिर भी वो घर से बाहर निकलता है, सोचता है कि वो किसी को अपने साथ ले ले, लेकिन किसी को नहीं लेता है क्योंकि रास्ते पर लोग होते हैं। उसे ऐसा लगता है कि शायद लोग जो है उनकी उसकी रक्षा करे, लेकिन सभी लोग निहत्थे होते हैं और सब आंख गड़ाकर उसे देख रहे होते हैं। ठीक है, वो धीरे धीरे आगे बढ़ता है, खड़ा हुआ वो बीच सड़क पर, वो बीच सड़क पर जाकर खड़ा हो जाता है, दोनों हाथ पेट पर रखकर, पेट पर हाथ रखकर वो धीरे धीरे चलता है, साधे कदम रखकर आगे, ठीक है, रख कर के आगे, अर्थात वो धीरे धीरे कदम बढ़ाता है ताकि रास्ते पर जो लोग हैं वो उससे प्रश्न पूछे कि तुम क्यों इतने धीमे चल रहे हो या साइड हो जाओ, ताकि वह अपने दुख दर्द तथा जो भी उसके साथ घटना होने वाली है वो लोगों से कह सके। लेकिन एक भी लोग उसके सामने नहीं आते हैं। लोग सिमट कर आँख गड़ाए, लोग सिमट कर मतलब जो लोग थे वो साइड में इकट्ठा होकर सभी आंख गड़ाए उसे देख रहे थे।
लगे देखने उसको जिसकी तय थी हत्या होगी, मतलब उसको सब लोग खड़े होकर देख तक निहार रहे हैं, जिसको पता था उन्हें कि आज जिसकी हत्या होने वाली है, फिर भी कोई भी उसके सामने आकर उसे उसका हाल चाल पूछने की भी कोशिश नहीं करता है। ठीक है, कवि जो है इस समाज में व्याप्त जो लोग हैं जो आ, बुराई के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाते हैं, उनके उनके मन की उनके लिए बोल रहे हैं कि वो जो लोग हैं वो समाज में कलंक के लायक हैं। ठीक है, जो कभी भी समाज में हो रहे अन्याय के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाते, वो केवल मूकदर्शक होकर देखते रहते हैं। ठीक है, तो खड़ा हुआ वो बीच सड़क पर दोनों हाथ पेट पर रखकर साधे कदम रख कर के आगे लोग सिमट कर आंख गड़ाए, लोग देखने उसको जिसकी तय थी हत्या होगी। आई होप इतना दूर तक आप लोग समझ गए होंगे। रामदास धीरे धीरे आगे बढ़ता हुआ बीच सड़क पर जाकर खड़ा हो जाता है, दोनों हाथ अपने पेट पर रख लेता है। ठीक है, धीरे धीरे वो आगे बढ़ता है ताकि लोग उसे रोक कर पूछे, परंतु उसे कोई सामने से नहीं आता है। लोग क्या उसके बदले क्या करते हैं, सिमट जाते हैं, यानी एक जगह इकट्ठा होते हैं और आग गड़ाकर रामदास को देखते हैं। ठीक है, जिसकी हत्या होने वाली थी उसको खड़े होकर केवल एक टक निहारते हैं। ठीक है, इसकी व्याख्या जो है मैं अपने स्क्रीन पर लिख दे रहा हूँ, आप लोग इसको नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है, चलिए अगला देखिए, अगला पंक्ति है यहाँ से। निकल गली से तब हत्यारा आया, उसने नाम पुकारा, हाथ तोलकर चाकू मारा, छूटा लहू का फवारा, कहा नहीं था उसने आखिर उसकी हत्या होगी। यहाँ तक की बात। ठीक है, तो यहाँ पर अब क्या होता है कहानी में, कवि कहते हैं कि जो हत्यारा था जिसने यह वार्निंग दी थी कि आज रामदास की हत्या होने वाली है, ठीक है, वह एक गली से निकलता है और वह रामदास का नाम पुकारता है। अब वह नाम क्यों पुकारता है, शायद ऐसा हो सकता है कि बहुत ज़्यादा भीड़ थी, उसे यह भी समझ में नहीं आ रहा होगा कि रामदास कहाँ है। ठीक है, या फिर वो खुद रामदास को नहीं पहचानता होगा कि रामदास कौन है। ठीक है, तो इसीलिए वह नाम पुकारता है। पंक्ति समझ में आ रही है, यानी अर्थात उस हत्यारे को भी पता नहीं है कि रामदास कौन है। ठीक है, या फिर उस गली का बहुत बड़ा बाहुबली हो सकता है। निकल गली से तब हत्यारा आया, उसने नाम पुकारा, मतलब गली से हत्यारा निकलता है जिसने जिसने वार्निंग दी थी कि वह आज रामदास की हत्या करेगा, और उसने नाम पुकारा। नाम किसका पुकारा, तो रामदास का नाम पुकारा। ठीक है, हाथ तौल कर चाकू मारा, उसके दोनों हाथों को मोड़कर बीच रास्ते पर उसे क्या करता है, चाकू मार देता है। छूटा लहू का फवारा, और जब चाकू मारता है तो रास्ते पर चारों तरफ खून ही खून फवारे की तरह छितर जाता है। ठीक है, कहा नहीं था उसने आखिर उसकी हत्या होगी, और वो कहता है कि मैंने कहा नहीं था तुम्हें कि आज तुम्हारी हत्या होने वाली है।
ठीक है, और वह कहकर उसे चाकू मार देता है, ठीक है, और इस प्रकार रामदास के प्राण निकल जाते हैं और उसकी हत्या हो जाती है, ठीक है। इसकी जो व्याख्या है आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रही होगी, आप लोग उसे अंडरलाइन कर लीजिए और उसे नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अंतिम लाइन को पढ़ते हैं। देखिए बहुत ही आसान कविता है। भीड़ ठेल कर लौट गया वह, यहाँ से है, भीड़ ठेल कर लौट गया वह, मरा पड़ा है रामदासिया, देखो देखो बार बार का लोग निडर उस जगह खड़े रहे, लगे बुलाने उन्हें जिन्हें संशय था हत्या होगी, ठीक है। उसके बाद जब वो मर्डर कर देता है यानी हत्या कर देता है रामदास का, उसके बाद वो भीड़ ठेल कर वहाँ से चला जाता है। कोई ऐसा एक व्यक्ति भी नहीं होता है जो उस हत्यारे को रोके, ठीक है। वो हत्यारा हत्या करने के बाद वहाँ से रफू चक्कर हो जाता है और बेचारा रामदास उस जगह उसकी जो शरीर है वो पड़ा हुआ है। देखो देखो बार बार का, ठीक है, जो लोग वहाँ पर खड़े हैं वो देखो देखो का आवाज़ से चिल्ला रहे हैं, लोग निडर उस जगह खड़े रहे। कोई भी लोग निडर कहने का मतलब क्या है कि भयभीत नहीं हुआ, क्योंकि उन्हें पता था कि आज जो हत्या होने वाली वो केवल किसकी, रामदास की होने वाली है, उनके ऊपर तो कोई घटना घटने वाली है ही नहीं, तो वो लोग क्यों डरे, ठीक है। इसलिए लगे बुलाने उन्हें जिन्हें संशय था हत्या होगी, ठीक है। उन्हें उन्हें किसे उन्हें मतलब जो लोग जानते थे कि आज रामदास की हत्या होने वाली है, वह लोग खुद बुलाने लगे उन लोगों को कि रामदास की हत्या हो गई है, ठीक है। तो इस प्रकार ये जो कविता है समाप्त होती है। इसके स्क्रीन पर जो है इस इस पंक्ति की व्याख्या हम लोग लिख दे रहे हैं, ठीक है, आप लोग लिख लीजिए यहाँ पर, हम्म ठीक है। तो मुझे आशा है कि आप लोगों ने इस सारे पंक्तियों को स्पष्ट रूप से लिख लिया होगा और कॉपी में इसे नोट डाउन कर लिया होगा और इसको ही पढ़कर आप लोग अच्छे तरीके से व्याख्यामूलक प्रश्नों का उत्तर दे सकते हैं, ठीक है। तो ये जो कविता है इसमें राम जो रघुवीर सहाय जी वो वर्तमान समय में हो रही परिस्थितियों का वर्णन करते हैं। तो समाज में व्याप्त जो लोग हैं जो बुराई के खिलाफ आवाज़ नहीं उठाते हैं तथा उसको सहते हैं, और जब तक उनके जीवन में इस प्रकार के दुख ना आए तब तक वो कुछ नहीं कहते या करते। आ, वैसे लोगों को यहाँ पर लेखक ने बतलाया है। मुझे आशा है कि आप लोग इस कविता से संतुष्ट होंगे और ऐसे ही हम लोग अगले चैप्टर को भी पढ़ेंगे, ठीक है, जहाँ हम लोग ने सभी व्याख्यामूलक प्रश्नों का समाधान करेंगे, कविता की व्याख्या करेंगे, और आप लोग भी इसे आराम से अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तो इसी प्रकार सीखने सिखाने का सिलसिला हमारा जारी रहेगा। मिलते हैं हमने नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।